तीन दिन पहले माननीय पेट्रोलियम मंत्री जी ने मुझे टेलीफोन पर मध्य प्रदेश में सूचना दी थी पुरी के एक पब्लिक नोटिस के बारे में। तभी मैंने इस बात को ट्वीट कर दिया था कि उड़िया भाषा में ही कोई कार्यवाही होगी और ये हेरिटेज बायलाज की इनिशियल जो चर्चा होती है वो थी। लेकिन जब मुझे जानकारी आई कि वास्तव में वहाँ पर राज्य सरकार की तरफ से एक बड़ा भ्रम पैदा किया गया है। दो बातों को मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि मंदिर प्रांगण के चारों तरफ जो जगह खाली कराई गई वो राज्य सरकार ने कराई है, उसमें एएसआई या भारत सरकार का कोई लेना देना नहीं है। जो परिवार उससे विस्थापित हुए उनके रिहेबिलिटेशन का प्लान ना तो उन्हें भारत सरकार के पास पहुंचाया और वहाँ जो जिनसे भी जो वादा किया होगा मुझे लगता है कि उनको सार्वजनिक करना चाहिए अगर वो ये बात भ्रम के रूप में फैला रहे। पूरे हिंदुस्तान में जो एएसआई का हमारा एक्ट है उसमें 100 मीटर, 200 मीटर और 300 मीटर की परिधि होती है, लेकिन उड़ीसा के पुरी मंदिर एक लिविंग मॉन्यूमेंट है जो आज से नहीं है, पहले से ही है। तो मैं भारत सरकार का संस्कृति मंत्री होने के नाते ये कहता हूँ वो लिविंग मॉन्यूमेंट था, लिविंग मॉन्यूमेंट है और लिविंग मॉन्यूमेंट रहेगा। हेरिटेज बायलाज बनेगा तो वो सबके मिलजुल कर बनता है, सरकार अपनी तरफ से कोई फैसला लादती नहीं है। और मुझे लगता है कि राज्य सरकार के जो अधिकारी होंगे उनको ये बात बड़ी आसानी से समझ में आती होगी, उन्हें इस बात का स्पष्टीकरण देना चाहिए। और इस पूरे हिस्से में जो भी एएसआई करती है वो सिर्फ संरक्षण का काम करती है। हमने ज़रूर इस बात का फैसला किया है कि कोई मूर्ति जहाँ से निकाली जाएगी वहाँ प्लेन पत्थर नहीं लगाया जाएगा, बल्कि वहाँ पर हूबहू वही मूर्ति लगाई जाएगी जो वहाँ से निकाली जाएगी। मोदी जी के नेतृत्व में चलने वाली ये सरकार मंदिर की प्रतिष्ठा, उसका गौरव, उसका रख रखाव तीनों के लिए संकल्पित है। इसको किसी को भ्रम नहीं रहना चाहिए। पूरे देश में हेरिटेज बायलाज बन रहे हैं, लेकिन उसका सिस्टम सारे स्टेक होल्डर से बात करने के बाद ही है। और पर लिविंग मॉन्यूमेंट अलग बात है, बाकी जहाँ जहाँ लिविंग मॉन्यूमेंट जहाँ पूजा नहीं होती है उन मॉन्यूमेंट्स का बायलाज अलग होता है। अलग अलग बायलाज बनाए ही इसलिए जाते हैं कि पूरे देश में यूनिवर्सल नहीं हो सकता। ये बात उड़ीसा सरकार को समझ में आनी चाहिए।